हेलो, नमस्कार, खमागणी, सुप्रभात, राम राम साथियों। मैं सतीश कुमार एक बार फिर से आप सभी का GYAN VIHAR की इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हम लोग पढ़ रहे हैं Indian Polity, भारतीय राज व्यवस्था। पहली क्लास के अंदर साथियों, इंट्रोडक्शन क्लास के अंदर हम लोगों ने भारतीय राज व्यवस्था में Indian Polity में हम लोग ने डिस्कस किया कि जो टॉपिक्स हम लोग पढ़ेंगे वो टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बताए और मैंने यह बताया कि हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। साथियों, Indian Polity, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Indian polity is a discipline that includes a wide range of topics such as constitutional development of India, citizenship, fundamental rights, fundamental duties, the executive of, uh, central government and executive of state government, emergency provisions, judiciary system, parliamentary system, local government, state government and many more. तो साथियों, इन सारांश, इन शॉर्ट अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि Indian Polity क्या है, तो आप लोग याद रखें वार्ड पंच से लेकर के प्रधानमंत्री तक पूरी पॉलिटी है। तो दोस्तों, पहले लेक्चर में हम लोगों ने टॉपिक डिस्कस करने के बाद दूसरे लेक्चर में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो भारतीय जो राज व्यवस्था है जिसके अनुसार कार्य कर रही है वह हमारा भारतीय संविधान, indian constitution. और indian constitution के बारे में मैंने आप लोगों को बताया दूसरी क्लास में कि what is constitution. मैंने बताया कि देश का सर्वोच्च कानून जो हमारे देश की शासन व्यवस्था को चला रहा है। इसके बाद संविधान से रिलेटेड मैंने आपको दो से तीन महत्वपूर्ण बिंदु बताए कि संविधान हमारी स्वतंत्रता को बताता है, सरकार के मूल ढांचे को बताता है साथियों, और यह एक लिखित दस्तावेज है दो जिसके फलस्वरूप भारत में शासन व्यवस्था चल रही है। अगली बात हमने डिस्कस की संविधान के प्रकार, दो प्रकार बताए साथियों मैंने आपको, लिखित और अलिखित, दोनों के उदाहरण बताए। साथ ही साथ यह बताया कि जो अमेरिका का संविधान है सबसे पुराना लिखित संविधान है, ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी, पुराना लोकतंत्र अमेरिका का है, जो मैंने बताया कि 1788 के अंदर लागू हुआ। दोस्तों, इसके बाद हमने बात की कि जो संविधान है ये बना कैसे, और मैंने आप लोगों को बताया कि ईस्ट इंडिया कंपनी, जो अंग्रेज़ थे ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में भारत में आए, कैसे अंग्रेज भारत में व्यापारी से शासक बने। दो युद्धों पे चर्चा की हमने, प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध। प्लासी और बक्सर के दोनों युद्धों को जीतने के बाद अंग्रेज़ों ने अपने आप को भारत में एक बहुत बड़ी राजनीतिक शक्ति के रूप में खड़ा कर लिया साथियों। इसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में रहते हुए अपने शासन को चलाने के लिए अलग-अलग अधिनियम बनाए, एक्ट बनाए, उन पे हमने डिस्कस किया था साथियों। जिन बच्चों ने पिछली क्लास नहीं देखी साथियों, तो वो जितनी की जितनी बातें मैंने आज अभी जो बताई है साथियों, आप पिछले लेक्चर्स में देख सकते हैं। इसके बाद साथियों मैंने यह बताया कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी 1857 की क्रांति के फलस्वरूप ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन खत्म कर दिया गया और पूरा का पूरा शासन, पूरी की पूरी बागडोर संभाली ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, ब्रिटिश ताज ने, और उन्होंने भारत में शासन को कंटिन्यू किया। और साथियों, जो ब्रिटिश संसद ने भारत में रहते हुए अलग अलग जो एक्ट बनाए, अधिनियम बनाए, उनमें एक एक्ट ऐसा था जो मैंने आपसे डिस्कस किया था, 1946 की कैबिनेट मिशन योजना। यह वही योजना थी साथियों जिसने एक ऐसी इकाई का निर्माण किया जिसका नाम मैंने बताया था संविधान सभा, Constituent Assembly. यही वो इकाई है जिसने हमारे संविधान की रूपरेखा तैयार की, संविधान का निर्माण किया। साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वह है संविधान का निर्माण, कि कैसे संविधान सभा ने संविधान का निर्माण किया। तो आज की क्लास में शुरुआत में हम लोग डिस्कस करेंगे संविधान सभा पे कि संविधान सभा कैसे बनी, संविधान सभा से रिलेटेड कितने जो पॉइंट्स है, जो क्वेश्चन बनते हैं साथियों, वह भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हेडिंग है हमारी पॉलिटी, राजव्यवस्था। साथियों, जो हमारा आज का टॉपिक है वो टॉपिक है हमारा making of the constitution, संविधान का निर्माण। साथियों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे संविधान के निर्माण को लेकर के कि कैसे संविधान सभा ने संविधान का निर्माण किया। साथियों, संविधान का निर्माण करने वाली जो इकाई थी, जो यूनिट मैं बताऊं आप लोगों को, इकाई का नाम या संगठन कह सकते हो, उसका नाम मैंने आप लोगों को बताया संविधान सभा, Constituent Assembly. साथियों, यह कैसे अस्तित्व में आई, चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। संविधान सभा को लेकर के साथियों जिन महत्वपूर्ण बिंदुओं पे हम लोग डिस्कस करेंगे उन बिंदुओं को हम हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। Constituent Assembly. साथियों, संविधान सभा में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे संविधान सभा की मांग। इंग्लिश में बताऊं तो साथियों demand, demand for constituent assembly. अगला जो टॉपिक हमारा रहेगा संविधान सभा से रिलेटेड साथियों, वह रहेगा संविधान सभा का गठन। साथियों जो लोग Police Patwar की तैयारी कर रहे हैं साथियों, संविधान सभा से शुरुआत में जितना डाटा हम लोग डिस्कस करेंगे वहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा साथियों। हम लोग डिस्कस करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन बन सकता है, आप लोग इसको ध्यान से पढ़िएगा। दूसरा जो टॉपिक मैंने बताया कि संविधान सभा से संबंधित, वो है हमारा संविधान सभा का गठन, कंपोजिशन ऑफ Constituent Assembly. तीसरे टॉपिक की बात करूं साथियों, तीसरा टॉपिक हमारा रहेगा संविधान सभा की कार्यप्रणाली। इंग्लिश में लिखूं तो साथियों वर्किंग ऑफ Constituent Assembly. चौथा टॉपिक रहेगा हमारा संविधान सभा से संबंधित संविधान सभा की समितियां। इंग्लिश में साथियों हम लोग लिख सकते हैं कमेटीज ऑफ Constituent Assembly. संविधान सभा की कुछ छोटी समितियां थी, कुछ बड़ी समितियां थी। इन समितियों के अध्यक्ष पूछे जाते हैं साथियों। इन समितियों के क्या-क्या कार्य थे हम लोग डिस्कस करेंगे। हमने यहाँ बात की है कि जो संविधान सभा है एक ऐसी इकाई जिसने संविधान का निर्माण करने में अपना अहम योगदान दिया। और मैंने आपको बताया साथियों संविधान सभा से रिलेटेड जो पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे उसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे संविधान सभा की मांग। इसके बाद अगला टॉपिक हमारा डिस्कस करेंगे हम लोग संविधान सभा का गठन कैसे हुआ, कंपोजिशन ऑफ Constituent Assembly. इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे संविधान सभा की कार्य प्रणाली, क्या-क्या कार्य किए, कैसे संविधान निर्माण में अहम भूमिका निभाई। इसके बाद कमेटीज। और साथियों जो नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग, वो हम लोग बात करेंगे important facts related to Constituent Assembly, संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। साथियों यह जो हमारा टॉपिक रहेगा मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक रहेगा साथियों। यहाँ से पुलिस पटवार में Rajasthan से हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो पुलिस पटवार में क्वेश्चन कैसे बनता है, इस महत्वपूर्ण तथ्य मैं आपको पढ़ाऊंगा साथियों। तो इस टॉपिक को आप लोग पढ़ना ना भूलिएगा, ज़रूर देखिएगा साथियों इस टॉपिक को। Rajasthan का प्रभाव संविधान सभा में कैसा रहा वो हम लोग इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। संविधान सभा को लेकर के जो चीज़ें पिछले चार बिंदुओं में हमने डिस्कस नहीं की वो इस पॉइंट के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो साथियों सबसे पहले शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट पॉइंट, संविधान सभा की मांग, डिमांड फॉर Constituent Assembly. संविधान सभा की मांग। साथियों एक बार फिर से आप लोगों को अगर मैं रिवीजन के तौर पे बताऊं तो मैं आप लोगों को बता रहा हूं भारतीय संविधान का निर्माण कैसे हुआ। अंग्रेज भारत में आए ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में, उन्होंने व्यापार किया। व्यापार करने के बाद बाद वो शासक बन गए। बंगाल से उन्होंने भारत के संवैधानिक विकास की शुरुआत की। अर्थात अंग्रेज़ों ने जो भारत में रहते हुए शासन करते हुए अलग अलग एक्ट्स बनाए, उन्हीं एक्ट्स की बदौलत हमारे संविधान निर्मा संविधान का निर्माण हुआ, या आप लोग कह सकते हो एक ऐसी संगठन का निर्माण हुआ, एक ऐसी इकाई का निर्माण हुआ जिसने हमारे लिए संविधान का निर्माण किया। हम लोग उसी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं साथियों। सबसे पहले संविधान सभा बनी कैसे, उससे पढ़ उसको पढ़ने से पहले साथियों हम लोग डिस्कस करेंगे संविधान सभा की मांग। यहाँ से जो क्वेश्चन बनेगा साथियों ध्यान दीजिएगा। जो संविधान सभा की मांग है साथियों, अलग अलग एग्जाम में साथियों क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि अलग अलग वर्षों में किन किन व्यक्तियों के द्वारा संविधान सभा की मांग की गई, कौन सी औपचारिक तौर पे थी, कौन सी मौखिक तौर पे थी, क्या कारण थे और कौन सी मांग ठुकराई गई, कौन सी स्वीकार की गई, इन बातों को लेकर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो साथियों सबसे पहले अगर मैं बात करूं जो जो डिमांड है, जो मांग है, फर्स्ट प्रथम, जो प्रथम मांग है साथियों अठारह सौ पचानवे में, जो फर्स्ट डिमांड है साथियों संविधान सभा की पहली मांग उठी अठारह सौ पचानवे में, और साथियों यह मांग उठाने वाला शख्स बाल गंगाधर तिलक। साथियों बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि संविधान सभा की मांग सर्वप्रथम निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने उठाई या किस नेता ने उठाई। आप लोगों को चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उसमें से आपको पता होना चाहिए जो अभी मैंने आपको बता दिया है, बाल गंगाधर तिलक। अगर पूछा जाए संविधान सभा की मांग सबसे पहले किस वर्ष रखी गई या की गई, अठारह सौ पचानवे। पूछा जाए किसके द्वारा रखी गई, बाल गंगाधर तिलक सर्वप्रथम मांग। और साथियों बाल गंगाधर जी तिलक ने यह जो मांग उठाई, तो साथियों यह डिमांड बाल गंगाधर तिलक ने स्वराज विधेयक के माध्यम से उठाई। स्वराज विधेयक के माध्यम से बाल गंगाधर जी तिलक ने कहा कि एक ऐसी इकाई होनी चाहिए जो संविधान का निर्माण करे, एक ऐसी संस्था होनी चाहिए जो संविधान निर्माण में अपना अहम योगदान दे। तो साथियों जो संविधान सभा की जो पहली मांग है अठारह सौ पचानवे में रखी गई, मांग करने वाला शख्स बाल गंगाधर तिलक, और बाल गंगाधर तिलक ने स्वराज विधेयक के माध्यम से Constituent Assembly की सबसे पहली मांग रखी। अगली मांग की बात करूं साथियों तो उन्नीस सौ बाईस में, उन्नीस सौ बाईस के अंदर महात्मा गांधी, गांधी जी ने साथियों स्वच्छता ही सेवा, स्वच्छ भारत का जो मिशन है, इसी मिशन को बढ़ाते हुए साथियों यही कहना चाहूँगा कि जो हमारी जो सरकार का जो मिशन है कि देश को स्वच्छ बनाना है, अपने आसपास सफाई रखें साथियों, जितना पॉसिबल हो सके, जितना हम लोग स्वच्छ रहेंगे उतनी ही बीमारियां हमसे दूर भागेगी। तो यहाँ हम लोग बात कर रहे हैं, ये जो मैंने स्पेक्स बनाए साथियों, यहाँ हम लोग बात कर रहे हैं गांधी जी की पहली मांग अठारह सौ पचानवे में बाल गंगाधर तिलक स्वराज विधेयक के माध्यम से। संविधान सभा की दूसरी मांग उन्नीस सौ बाईस में गांधी जी के द्वारा रखी गई। साथियों गांधी जी की एक पत्रिका थी हरिजन, हरिजन पत्रिका के माध्यम से गांधी जी ने कहा कि जब देश आज़ाद हो जाएगा तब भारतीयों की इच्छा के अनुसार ही संविधान का निर्माण होगा। तो हम लोग यह भी कह सकते हैं कि किसने कहा कि संविधान का जो निर्माण है भारतीयों की भारतीयों की इच्छा अनुसार। गांधी जी ने कहा कि जो संविधान का निर्माण होगा वह भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है साथियों की निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व की यह मांग थी, किस व्यक्ति की नेता की डिमांड थी कि जो भारतीय के लिए, जो भारतीयों के लिए जो संविधान बनेगा वह संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार ही बनेगा। तो हमारा उत्तर होना चाहिए गांधी जी। और दूसरा क्वेश्चन बनता है कि गांधी जी के द्वारा संविधान सभा की मांग किस वर्ष रखी गई, हमारा उत्तर होना चाहिए 1922। साथियों आप लोग देख पा रहे हैं कि पहली डिमांड अठारह सौ पचानवे में बाल गंगाधर जी तिलक के द्वारा, दूसरी डिमांड साथियों 1922 में गांधी जी के द्वारा। अगली डिमांड की बात करें तो साथियों 1934 में, 1934 में एम एन रॉय, साथियों एम एन रॉय ने पहली बार आधिकारिक तौर पर ऑफिशियली डिमांड की संविधान सभा की। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है साथियों, इनका पूरा नाम लिखूं तो आप लोग याद कर लीजिएगा, मानवेंद्र नाथ रॉय। हालांकि साथियों संविधान के अंदर क्वेश्चन पूरे नाम से नहीं पूछा जाता, आपको बहुत सारे नाम आधे मिलेंगे, लेकिन Railway के अंदर एम एन रॉय के बारे में जरूर पूछा गया है कि एम एन रॉय का पूरा नाम बताइए, तो आप लोग ध्यान रखें मानवेंद्र नाथ रॉय। मानवेंद्र नाथ रॉय को साथियों साम्यवादी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी की बात कर रहा हूं साथियों मैं, साम्यवादी पार्टी का अग्रदूत कहा जाता है। 1934 में मानवेंद्र नाथ रॉय जी ने जिन जो साम्यवादी पार्टी के अग्रदूत थे साथियों, इन्होंने ऑफिशियली डिमांड करी आधिकारिक तौर पर, आधिकारिक तौर पर साथियों मानवेंद्र नाथ ने 1934 के अंदर आधिकारिक तौर पे यह कहा कि भारतीयों के लिए संविधान सभा होनी ही चाहिए जो संविधान का निर्माण करेगी। हम लोग कह सकते हैं कि अठारह सौ पचानवे में जो मांग उठी मौखिक रूप से थी, गांधी जी ने 1922 में मौखिक तौर पे, लेकिन आधिकारिक तौर पे पहली बार जो डिमांड की गई 1934 में मानवेंद्र नाथ रॉय जी के द्वारा साथियों डिमांड की गई। इन्होंने बोला कि संविधान सभा लिखित में इसका जो है इसको मंजूरी लिखित में दी जाए, मौखिक रूप से नहीं। इन्होंने लिखित रूप में मांग की। साथियों, हम लोग ये जो मांग कर रहे हैं ये हम लोग ब्रिटिश पार्लियामेंट से डिमांड कर रहे हैं कि आप लोग हमारे लिए संविधान सभा बनाइए, संविधान सभा बनाइए। तो आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारा जो पहला टॉपिक है वो है संविधान सभा की मांग। पहली मांग अठारह सौ पचानवे में बाल गंगाधर जी तिलक के द्वारा स्वराज विधेयक के माध्यम से। दूसरी मांग संविधान सभा की 1922 में गांधी जी के द्वारा, और गांधी जी ने यह कहा कि संविधान का जो निर्माण है और संविधान सभा जो इकाई बनेगी उसका निर्माण भारतीयों की इच्छा के अनुसार ही होगा। तीसरी डिमांड 1934 में एम एन रॉय के द्वारा आधिकारिक तौर पे, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा कि आधिकारिक तौर पे पहली जो मांग की थी किसके द्वारा की गई साथियों, हमारा उत्तर होना चाहिए मानवेंद्र नाथ रॉय। और आधिकारिक तौर पे 1934 पे डिमांड की गई साम्यवादी पार्टी के अग्रदूत या अग्रसर या जनक मानवेंद्र नाथ रॉय जी को कहा जाता है। अगली जो डिमांड थी साथियों 1934 में, उसी वर्ष जिस वर्ष एम एन रॉय जी के द्वारा डिमांड की गई, 1934 में कांग्रेस पार्टी, साथियों कांग्रेस पार्टी ने 1934 में सेम उसी वर्ष हम लोग कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी और जो एम एन रॉय जी थे, मानवेंद्र नाथ जी रॉय, आधिकारिक रूप से डिमांड करने वाले, तो एक साथ संयुक्त रूप से डिमांड की गई एक ही वर्ष। जो मांग 1934 में उठी कांग्रेस के द्वारा, 1935 में यह मांग जोरों पे रही साथियों। जब हम लोग बात करेंगे 1935 का भारत शासन अधिनियम, उस इस डाटा से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य होंगे हम लोग डिस्कस करेंगे 1935 के भारत शासन अधिनियम में। इसके बाद साथियों अगली डिमांड के बारे में बताऊं तो अगली डिमांड 1938 में देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित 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 जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा मांग रखी गई। देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, सबसे लंबे कार्यकाल वाले जो प्रधानमंत्री रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू। साथियों 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा की मांग की गई और इन्होंने दो बातें बोली कि जो जो डिमांड है, जो मांग है संविधान सभा की, ये दो शर्तों को पूरा करती हो। इन्होंने कहा कि जो संविधान सभा बननी चाहिए उसका आधार अडल्ट फ्रेंचाइज हो। Hindi में बताऊं तो साथियों वयस्क मताधिकार, यहाँ आप लोग एफ आर लिख लीजिएगा साथियों, फ्रेंचाइज। आप लोग देख पा रहे हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा जो डिमांड उठी है वह किस आधार पे उठी है, अडल्ट फ्रेंचाइज। साथियों वयस्क मताधिकार के आधार पे, यहाँ मैं बात कर रहा हूँ मताधिकार की। साथियों इस समय जो मतदान की आयु थी वह थी 21 वर्ष, आज वर्तमान में जो मतदान की आयु है वो है 18 वर्ष। तो नेहरू जी ने कहा कि जिन लोगों की आयु उस समय 21 वर्ष से ऊपर है इन सब लोगों से हम लोग चुनाव करा लेते हैं और हम लोग खुद की जो हम लोग जो डिमांड कर रहे हैं खुद की संविधान सभा का निर्माण कर लेते हैं। हम लोग बार बार क्यों ये ब्रिटिश पार्लियामेंट से डिमांड उठा रहे हैं जो हमारी सुनाई ही नहीं कर रहे हैं। तो साथियों पंडित जी ने कहा कि जो 21 वर्ष के लोग हैं, 21 वर्ष से ऊपर के जो लोग हैं, इन सबसे वोटिंग करवा ली जाए और हम लोग अपनी संविधान सभा का निर्माण कर लेते हैं। लेकिन यह मांग कांग्रेसियों को रास नहीं आई, कांग्रेस पार्टी ने इसका समर्थन नहीं किया। और साथियों एक क्वेश्चन और आपको बताना चाहूँगा कि आज वर्तमान में 18 वर्ष है आयु मतदान की, इस समय 21 वर्ष थी, तो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष जो मतदान की आयु की गई, साथियों याद रखें यह इकसठवां संविधान संशोधन 1989। हम लोग बात करेंगे अलग अलग संविधान संशोधनों की। मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया कि हम लोग अलग अलग जितने अभी तक 104 संविधान संशोधन हो चुके हैं उसमें 30 से 40 जो हमारे परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, सारे के सारे अमेंडमेंट को लेकर के साथियों हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ मैं बता रहा हूँ 1938 के अंदर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के निर्माण की बात कही। उन्होंने कहा कि जिन लोगों की आयु 21 वर्ष से ऊपर है उन सबसे मतदान करवा लीजिए, हम लोग हमारी जो असेंबली की जो डिमांड कर रहे हैं हम लोग खुद ही बना लेते हैं, हमें एक्सटर्नल जो इंटरफेयर है नहीं चाहिए, बाहरी हस्तक्षेप नहीं चाहिए, हम लोग वयस्क मताधिकार के आधार पे अपनी संविधान सभा का निर्माण खुद ही कर लेते हैं। तो साथियों यहाँ से जो जो क्वेश्चन उठते हैं आप लोग ध्यान रखें, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा की मांग किस वर्ष 1938, किस आधार पे, वयस्क मताधिकार पे आधार पर। उल्टा पूछा जाए कि वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा की मांग करने वाला व्यक्ति कौन, हमारा उत्तर होना चाहिए पंडित जवाहरलाल नेहरू। और अगला क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई, कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत, कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंतर्गत, हमारा उत्तर होना चाहिए 61। और साथियों एक क्वेश्चन यहाँ से यह भी उठ सकता है कि इकसठवां संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ, हमारा उत्तर होना चाहिए 1989। आप लोग देख पा रहे हैं कि पहली डिमांड अठारह सौ पचानवे बाल गंगाधर जी तिलक, नेक्स्ट डिमांड 1922 गांधी जी, नेक्स्ट डिमांड 1934 में मानवेंद्र नाथ जी रॉय आधिकारिक तौर पर डिमांड करने वाले। सेम उसी वर्ष कांग्रेस पार्टी ने डिमांड की। 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने डिमांड की वयस्क मताधिकार के आधार पे। और यहाँ मैंने बताया कि जो मतदान की आयु थी उस समय 21 वर्ष थी। अगली डिमांड के बारे में बताऊं साथियों तो हमें एक प्रस्ताव पे डिस्कस करना पड़ेगा। 1940 की बात करेंगे, अगस्त प्रस्ताव की, इंग्लिश में अगस्त ऑफर कह दीजिए या अगस्त प्रपोजल कह दीजिए। साथियों यहाँ बात हो रही है एक ऐसे प्रस्ताव की जो प्रस्ताव ब्रिटिश पार्लियामेंट ने भारतीयों को भेजा। आप लोग देख पा रहे हैं कि अठारह सौ पचानवे में पहली डिमांड उठी, दूसरी 1922 में, मांग कंटिन्यू बढ़ रही है। 1934 में मानवेंद्र जी नाथ रॉय, 1938 में नेहरू जी ने डिमांड की। बढ़ती हुई मांग को देख करके साथियों एक समय ऐसा आया जब 1940 में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने भारत में भारतीयों को एक प्रस्ताव भेजा, अगस्त प्रस्ताव। साथियों इस प्रस्ताव में पहली बार पहली बार संविधान सभा की मांग को स्वीकार किया गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है साथियों कि संविधान सभा की मांग पहली बार किस वर्ष स्वीकार की गई ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा? 1940 के अंदर। और एक प्रपोजल भेजा गया कि हम आप लोगों के लिए संविधान सभा का निर्माण करेंगे, लेकिन साथियों इसको अस्वीकार किया गया गांधी जी के द्वारा। और इसको अस्वीकार करने के पीछे जो कारण रहा साथियों, वह कारण देखिएगा। अगस्त प्रस्ताव को साथियों गांधी जी ने अस्वीकार किया। गांधी जी ने अगस्त प्रपोजल को साथियों इसको रिजेक्ट कर दिया, बॉयकॉट कर दिया, अस्वीकार कर दिया। इसके पीछे कारण था अगस्त प्रस्ताव में साफ-साफ शब्दों में लिखा गया कि जो संविधान सभा आप लोगों के लिए हम लोग बनाएंगे उसमें मुख्यतः मुख्यतः भारतीय होंगे।
साथियों, मुख्यतः का मतलब है यहाँ पे बहुत ही कम संख्या में भारतीयों को शामिल किया जाएगा और अधिक से अधिक संख्या में ब्रिटिश संसद के या अंग्रेज लोग होंगे। तो यह कारण रहा गांधी जी के द्वारा अगस्त प्रस्ताव को अस्वीकार करने का। अगस्त प्रस्ताव में साफ साफ शब्दों में लिखा गया कि हम लोग जो संविधान सभा बनाएंगे इसमें मुख्यतः भारतीय होंगे, यानी कि कम संख्या में भारतीय होंगे। तो गांधी जी को लगा कि जब संविधान सभा हमारे लिए ही बन रही है, इसमें हमारे लोग ही ज़्यादातर नहीं शामिल होंगे, तो ऐसे प्रस्ताव का कोई फ़ायदा नहीं है, ऐसी स्वीकार जो कि है इन्होंने मांग, ऐसी मांग को स्वीकार करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो साथियों, एक कारण तो यह था जो मैंने बताया। दूसरा कारण था 1940 से एक वर्ष पहले ही साथियों, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के 2 सितंबर 1945 तक 6 सालों तक चला सेकेंड वर्ल्ड वॉर, द्वितीय विश्व युद्ध। साथियों, द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन की सेना भी शामिल थी। तब उनको लगा कि हम लोग जो हैं भारतीयों को एक ऐसा प्रस्ताव भेजते हैं तो ब्रिटिश जो सेना थी कहीं कम ना पड़ जाए, इसलिए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने भारतीयों से सहयोग मांगा कि आप लोग हमारा द्वितीय विश्व युद्ध में साथ दो, तब हम लोग जैसे ही युद्ध खत्म होगा, युद्ध समाप्ति के बाद इंडिया आएंगे और आप लोगों की जो डिमांड है संविधान सभा की, युद्ध समाप्ति के बाद हम लोग आपके लिए संविधान सभा का निर्माण करेंगे। एक तो कारण यह था कि ब्रिटिश पार्लियामेंट ने हमसे सहयोग मांगा कि आप लोग हमारा साथ दीजिए द्वितीय विश्व युद्ध में। दूसरा उन्होंने कहा कि जो हम लोग आप लोगों के लिए संविधान सभा बनाएंगे उसमें मुख्यतः भारतीय होंगे। इस वजह से साथियों गांधी जी ने अगस्त प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। इसके बाद साथियों समय आया 1942 का। 1942 में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा एक और प्रस्ताव तैयार किया गया। इससे पहले 1940 में अगस्त प्रस्ताव, 1942 में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा एक और प्रस्ताव तैयार किया गया जिसे क्रिप्स प्रपोजल आप लोग कह सकते हो, क्रिप्स प्रस्ताव। साथियों, इस प्रस्ताव ने पहली बार संविधान सभा की मांग को सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दी। यहां से बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों।
सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दे दी गई संविधान सभा के निर्माण को। आप लोगों ने शुरुआत से देखा कि जो डिमांड थी अठारह में बाल गंगाधर जी तिलक के द्वारा, 1922 में गांधी जी, 1934 में एम एन रॉय, उसी वर्ष कांग्रेस पार्टी के द्वारा, और दोस्तों उसके बाद 1938 में वयस्क मताधिकार के आधार पर नेहरू जी के द्वारा 1940 में अगस्त प्रस्ताव आया, उसको अस्वीकार कर दिया गया। ये जो डिमांड थी साथियों जो कंटिन्यू बढ़ती आ रही थी। 1942 में, जहां मैंने बताया कि 1940 में अगस्त प्रस्ताव में संविधान सभा की मांग को पहली बार स्वीकार किया गया, लेकिन अगर बात की जाए कि सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दी गई, वह था साथियों 1942 का किस प्रस्ताव कि हाँ भारतीयों के लिए संविधान सभा बनाई जाएगी। और साथियों इस प्रस्ताव को जो अंग्रेजों ने बनाया, इसमें सैद्धांतिक रूप से संविधान सभा के निर्माण की बात कही। इसके पीछे साथियों कारण था 1942 में भारत में जो छोड़ो आंदोलन था जो गांधी जी ने भारत में शुरू किया, भारत छोड़ो आंदोलन को साथियों हम लोग अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। यह एक ऐसा आंदोलन रहा जिसने अंग्रेजों को भारत से खदेड़ने का पूरा प्रोग्राम तैयार कर दिया। एक तरफ मैंने बताया कि उन्नीस सौ उनचालीस से जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ, पूरी ब्रिटिश सरकार जो ब्रिटिश सेना थी उसमें बिजी थी। एक तरफ भारतीयों में अंग्रेजों के खिलाफ इस आंदोलन से व्यापक रोष पैदा हो गया। तो भारत में बढ़ते हुए गतिरोध को कम करने के लिए 1942 में क्रिस प्रस्ताव में जो हम लोग लंबे टाइम से डिमांड कर रहे हैं संविधान सभा की, अंग्रेजों ने स्वीकार कर दी, सैद्धांतिक रूप से थ्योरेटिकली इसको मंजूरी दे दी। और इस प्रस्ताव में यह कहा गया कि जैसे ही युद्ध खत्म, खत्म होगा, समाप्त होगा, युद्ध समाप्ति के बाद हम लोग आप लोगों के लिए संविधान सभा का निर्माण कर देंगे। लेकिन साथियों यह प्रस्ताव भी अस्वीकार हुआ, रिजेक्ट किया गया। मुस्लिम लीग ने इस प्रस्ताव का बहिष्कार किया क्योंकि मुस्लिम लीग डिमांड कर रही थी अपने लिए अलग से संविधान सभा की। आप लोग कह सकते हो कि दो दो संविधान सभा की डिमांड हो रही है, इस वजह से मुस्लिम लीग ने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। कांग्रेस पार्टी ने भी इस प्रस्ताव को समर्थन नहीं दिया। दोस्तों 1942 में जब अंग्रेजों ने सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दे दी, संविधान सभा के निर्माण की बात कह दी, तो जैसे युद्ध खत्म हुआ, तीन साल बाद 1945 तक युद्ध चला। 1946 में ब्रिटिश सरकार ने एक ऐसी योजना तैयार की, उस योजना का मुख्य उद्देश्य था कि भारतीयों के लिए संविधान सभा का निर्माण करना। और वह योजना जो मैंने आपको भारत के संवैधानिक विकास जो हमारी सेकंड क्लास थी उसमें बताया था कि 1946 में एक ऐसी योजना रही जिसे कैबिनेट मिशन योजना का नाम दिया गया। साथियों यह वही कैबिनेट मिशन योजना है जिसने संविधान सभा का निर्माण किया और उसी योजना के आधार पर हमारे संविधान की रूपरेखा तैयार हुई। तो इस कैबिनेट मिशन ने कैसे संविधान सभा की रूपरेखा तैयार की, कैसे इसकी संरचना की, इसका गठन किया, ये हम लोग जानेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए साथियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।